हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो कि ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं मुर्दा शेयर है। मतलब अगर उस कंपनी के अगर हम लोग टॉप की बात करें तो वहाँ से वो कंपनी लगभग 90% डाउन है। बट स्टिल मैंने एक बीच में वीडियो बनाया था कि ऐसे कौन से कंपनी है जहाँ पे हम लोग को ऐसी चीज़ें देखने को मिल रही है कि वो 90% डाउन है, 95% डाउन है। क्योंकि मैंने ही आप लोगों को एक फॉर्मूला सिखाया है कि जो भी कंपनी अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 80%, 85%, 90% डाउन है तो ऐसे कंपनी में आप लोगों को जाना नहीं चाहिए, क्योंकि वहाँ पे हम लोगों को कुछ ना कुछ कॉर्पोरेट गवर्नेंस से रिलेटेड इश्यूज देखने को मिल सकते हैं, इंटरनल इश्यूज देखने को मिल सकते हैं, फ्रॉड एलिगेशन देखने को मिल सकते हैं, राइट। बट उसी के रिलेटेड मैंने एक वीडियो बनाया था जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि कुछ कंपनी ऐसी है जहाँ पे आप लोगों को शायद से उम्मीद की किरण भी देखने को मिल सकती है, जो कि वीडियो अभी आप लोग स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि उम्मीद की किरण है यहाँ पे। तो ये वीडियो का लिंक अगर आप चाहो तो मैं आप लोगों को ज़रूर यहाँ पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर ऊपर आई बटन पे दे दूंगा, आप लोग ज़रूर इस वीडियो को रेफर कर लेना। मतलब मैं ये रेफरेंस देता क्यों आप लोगों को कि यहाँ पे अगर आप लोग लॉजिक के साथ चलना शुरू करोगे तो 70-80% चीज़ें आपके फेवर में हो सकती है, राइट। मतलब रिस्क भी अगर आप लोगों को लेना है तो वहाँ पे भी तो कुछ तो लॉजिक होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कुछ भी आप लोग लॉजिक नहीं लगा रहे हो एंड आंख बंद करके रिस्क ले रहे हो। सो यही चीज़ें इस वीडियो में यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ कि कौन सा ऐसा स्टॉक है जो कि मुर्दा शेयर अभी जिंदा होते हुए हम लोग को देखने को मिल रहा है। बट स्टिल वापस कहता हूँ कि जहाँ पे रिस्क बहुत होता है वहाँ पे हम लोगों ने ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना नहीं होता है। सो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, बट उससे पहले ज़रूर कहना चाहूँगा आज के दिन के पॉपुलर वीडियो आप लोगों ने ज़रूर देखे होंगे एसबीआई से रिलेटेड या फिर टाटा ग्रुप के पेनी स्टॉक से रिलेटेड, एंड उसी के साथ साथ STOCK MARKETCLASSES में भी आप लोगों ने पेनी स्टॉक से रिलेटेड ये वाला वीडियो भी ज़रूर देखा होगा। अगर नहीं देखा तो इसका लिंक भी आपको ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रख लेना अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया होगा तो। सो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करेंगे, हम लोग यहाँ पे कौन से स्टॉक की बात करें तो वक्रांगी लिमिटेड। दोस्तों ये स्टॉक आप सभी लोगों को पता है तीस रुपए के आसपास था, तभी हम लोगों ने यहाँ पे देखा था। हालांकि मैं अभी भी कहना चाहूँगा इस स्टॉक में आप लोगों ने इतना ही इन्वेस्ट करना चाहिए जितना हम लोग पेनी स्टॉक के लिए देखते हैं। मतलब ये भी एक रद्दी टाइप वाला ही स्टॉक है। रद्दी टाइप मतलब हम लोग इसको रद्दी नहीं बोल रहे, जो हम लोगों का स्क्रैप रहता है घर में, जो रद्दी यहाँ पे बच जाती है पेपर की रद्दी, उसको बेचने के बाद आप लोगों को किसी लोगों को बीस रुपया मिलता होगा, किसी को दो सौ मिलता होगा, किसी को दो हज़ार मिलता होगा, किसी को पचास, किसी को पाँच सौ, किसी को डेढ़ सौ। तो ऐसा जो स्क्रैप वाला पैसा होता है वो पेनी स्टॉक में लगाना होता है या फिर रिस्की स्टॉक में लगाना होता है। मतलब कल अगर वो डूब भी गया तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ना चाहिए, राइट। तो उसी स्टॉक में अभी हम लोगों को ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिल रही है। अगर हम, हम लोग यहाँ पे बात करें वो ऐसा मुर्दा शेयर जो कि लगभग 90% डाउन है, बट लास्ट टाइम 11% की तेज़ी, पाँच दिन में अगर आप लोग देखोगे तो इस स्टॉक में पाँच दिन में ही परसेंट वाइज अगर हम लोग बात करें तो 25 से 26% के रिटर्न्स यहाँ पे दे दिए हैं। मतलब 10-10% से भी ज़्यादा 15-15% हम लोग को भागते हुए देखने को मिल रहा है। एक ऐसा स्टॉक जो कि आप देख सकते हो एक ज़माने में छः सौ रुपये के करीब था एंड आज लगभग चालीस रुपये के करीब देखने को मिल रहा है, मतलब स्टिल 90% से ज़्यादा डाउन है। सो दोस्तों वापस कहना चाहूँगा कि न्यूज़ क्या है एग्जैक्टली वो हम लोग को यहाँ पे समझना पड़ेगा एंड यहाँ पे अपॉर्चुनिटी क्या है वो भी हम लोग को यहाँ पे देखने को पड़ सकती है। तो चलिए सबसे पहले न्यूज़ के ऊपर आ जाते हैं। सो दोस्तों न्यूज़ यहाँ पे अगर हम लोग ऑफिशियली मैं आपको दिखा दूँ तो ये देखिए बीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप ये लेटर डाउनलोड करके पढ़ सकते हो, जिसमें आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। बट यहाँ पे फॉन्ट बहुत ही छोटा है तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे आर्टिकल के ऊपर आ जाएंगे, जहाँ पे सेम वर्डिंग्स यहाँ पे कॉपी पेस्ट करके आपके सामने रखी हुई है। सो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं वक्रांगी के शेयर में। हम लोग को इतनी गजब की तेजी यहाँ पे क्यों देखने को मिल रही है। सो दोस्तों यहाँ पे जो न्यूज़ है वो आपके सामने आ चुके हैं एंड उसके पीछे का रीज़न है बोर्ड्स। यस दोस्तों यहाँ पे ऐसी क्या चीज़ें हो गई है, board of director approved the withdraw amalgamation scheme for the two wholly owned subsidiary due to the substantial change in the business environment. Yes दोस्तों यहाँ पे जो अमालगमेशन से रिलेटेड जो स्कीम थी यहाँ पे हम लोग को विड्रॉवल से रिलेटेड अप्रूवल बोर्ड की तरफ से मिलते हुए देखने को मिल रहा है। एंड ये अमालगमेशन किस में हो रहा था, two wholly owned subsidiary. Wholly owned subsidiary मतलब 100% शेयर वक्रांगी लिमिटेड के पास है और वो कौन से शेयर्स है तो वो भी हम लोग बात करेंगे। फिलहाल ये सारी चीज़ें हम लोग को मार्च 2020 से एनसीएलटी में ये एप्लीकेशन से रिलेटेड देखने को मिल रही थी। सो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दोस्तों ये जो सारी चीज़ें हैं अमालगमेशन से रिलेटेड हम लोग यहाँ पे देख रहे थे, तो ये किससे रिलेटेड होने वाली थी तो आप देख सकते हैं Vakrangee logistic private limited and Vakrangee Finserv limited with the Vakrangee limited. So Vakrangee limited का स्टॉक फिलहाल हम लोग को देखने को मिल रहा है, बट ये इसके दो होनली ओनेड सब्सिडरी है एंड इसी से रिलेटेड अमालगमेशन स्कीम देखने को मिल रही थी जो कि फिलहाल बोर्ड ने यहाँ पे विड्रॉ कर ली है। यहाँ पे अगर आप लोग बात देखें जो ये प्रपोज अमालगमेशन की बात हो रही थी, प्रपोज मतलब करने की कोशिश यहाँ पे कर रहे थे, बट फिलहाल यहाँ पे बताया जा रहा है कि प्रेजेंट सिनारियो में वहाँ पे अगर वो बात करें तो उसको वो प्रोसीड करने के लिए यहाँ पे वो राजी नहीं है एंड इसी के चलते ये सारी चीज़ें हम लोगों को देखने को मिल रही है। एंड ये डेटा पूरा रेगुलेटरी को फाइल भी हो चुका है, मतलब रेगुलेटरी मतलब बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज को भी आप लोग देख सकते हो, सेबी के तरफ से भी हम लोग को ये डेटा जाते हुए देखने को मिल रहा है एंड उसी का हार्ड कॉपी मैंने आप लोगों के सामने रखा था। सो दोस्तों इसी न्यूज़ के चलते हम लोग को इस स्टॉक में गजब की तेज़ी यहाँ पे देखने को मिल रही है, जो कि अभी हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं। तो एक मुर्दा शेयर है जो कि आप लोगों के सामने जिंदा होते हुए देखने को मिल रहा है। बट अगेन मैं यहाँ पे कुछ पॉइंट्स आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जो मैंने लास्ट वीडियो में भी बताई थी, मतलब जो वीडियो मैंने आपको बोला ना कि आशा उम्मीद की किरण है, तो इस स्टॉक में आप लोग उम्मीद की किरण यहाँ पे रख सकते हो, बट ज़्यादा होप मत रख लेना, मतलब इसमें मैं पचास हज़ार डाल के बैठ जाऊंगा तो उसकी कोई गारंटी नहीं है। बट यहाँ पे जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि उम्मीद की किरण है क्यों, क्योंकि ये स्टॉक जिस वजह से नीचे यहाँ पे गिरा था उसमें इनको क्लीन चिट मिल गई। यस दोस्तों, इनको यहाँ पे क्लीन चिट मिल गई। एमसीए ने, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स ने इनके ऊपर दस अलग-अलग आरोप लगे थे, एलिगेशन से एक भी आरोप सिद्ध नहीं हो पाया। सो सर सिद्ध यहाँ पे नहीं हो पाया तो स्टॉक में रैली क्यों नहीं है, कौन रिस्क लेगा, क्या गारंटी है कल वापस री इन्वेस्टिगेशन हो गया तो, कोई मसला बाद में वापस आ गया तो, तो इसीलिए कोई भी बड़ी पूंजी नहीं लगाना चाहेगा। मुझे भी पता है, जैसे मैं आप लोगों को यहाँ पे डेटा क्लियर कट वो दिखाना चाहूँगा कि एमसीए का ये देखिए अपडेट ऑन एमसीए।
Update on MCA inspection किससे रिलेटेड, वक्रांगी से रिलेटेड। सो ये कब की डेट है, 2019 में ये सारी चीज़ें हुई थी। चलो हम लोग एक काम कर रहे थे, बिजनेस स्टैंडर्ड के वेबसाइट के ऊपर जाते हैं तो आप लोगों को ये सारा डेटा समझ में आ जाएगा। मतलब जो भी इरेगुलरिटीज से रिलेटेड यहाँ पे मसला सामने आया था कि 10 आरोप यहाँ पे लगाए थे, इसमें से एक भी यहाँ पे प्रूव नहीं हो पाया। बट जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि ये सारी चीज़ें हम लोगों को पता है, बट डर लगता है कि वापस अगर केस रीओपन हो गया तो, तो इसीलिए कोई भी बड़ा इन्वेस्टर यहाँ पे इस कंपनी में फिलहाल निवेश करते हुए हम लोग को देखने को नहीं मिल रहा है। अगर आप कंपनी की बैलेंस शीट देखोगे, कंपनी का परफॉर्मेंस देखोगे तो आप लोग भी यहाँ पे चौंक जाओगे कि ये कंपनी का परफॉर्मेंस देख के। सो फिलहाल आप लोग देख सकते हैं 2019 का ही डेटा जो मैंने आपके सामने ओपन किया है, आप देख सकते हैं update on MCA inspection, MCA find no irregularities, कोई भी गड़बड़ नहीं है, and no further action pending pertaining to the Vakrangee, मतलब आगे भी कोई एक्शन नहीं होगी एंड कोई भी इरेगुलरिटीज मतलब कोई भी गड़बड़ वक्रांगी से रिलेटेड 10 अलग-अलग आरोप थे, उसमें से 9 आरोप सिद्ध मतलब प्रूव ही नहीं हो पाए रहे थे, फिर भी एक आरोप रुका हुआ था, बट फाइनली एमसीए ने उससे रिलेटेड भी उनको क्लीन चिट दे दी। सो ऐसा लगा था कि अभी तो तेजी आएगी, बट ऐसा कुछ भी यहाँ पे नहीं हुआ है। मतलब आप लोग क्लियर कट यहाँ पे समझ सकते हो कि जो इन्वेस्टर है अपना पैसा इस कंपनी में लगाने के लिए यहाँ पे कतरा रहे, डिस्पाइट ऑफ कि हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि उनको जो इरेगुलरिटी से रिलेटेड चीज़ें थी उनमें उनको क्लीन चिट मिल गई एंड फर्दर कोई भी एक्शन पेंडिंग यहाँ पे मतलब है ही नहीं। सो दोस्तों ये बात जताती है कि ये स्टॉक अगर देखा जाए तो एज सच इनके ऊपर लगे हुए आरोप सब कुछ यहाँ पे साइड हो चुके हैं, बट बड़ा इन्वेस्टमेंट यहाँ पे आने के लिए कोई भी राजी नहीं है। सो अमालगमेशन की स्कीम से रिलेटेड भी जो इश्यूज थे वो भी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहे थे, तो अभी फिलहाल वो चीज़ें हम लोग को देखने को नहीं मिल रही है। एंड जैसे ही विड्रॉ हो गई तो हम लोग को शेयर में तेज़ी देखने को मिली है। सो इसी मुर्दा शेयर हम लोगों ने तीस रुपये पे खरीदने, उसी के आसपास खरीदा था, अभी लगभग चालीस के आसपास जाते हुए हम लोग को देखने को मिल रहा है। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ सत्ताईस तारीख की तो लगभग फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा लोगों ने इस कंपनी में यहाँ पे डिलीवरीज उठाई है। उसी के साथ साथ कुछ और भी डेटा दिखाना चाहूँगा, जैसे कि कंपनी की बैलेंस शीट देखना दोस्तों, ये कंपनी डेट फ्री कंपनी है। यस, अगर आप इस कंपनी के रिजर्व्स देखोगे तो लगातार बढ़ते हुए रिजर्व है चौदह सौ करोड़, दो हज़ार, दो हज़ार चार सौ, दो हज़ार चार सौ अस्सी, पच्चीस सौ करोड़ के रिजर्व है। टोटल डेप्ट देखोगे तो कंपनी के पास पहले 295, then 144 and then debt free. So company भी कर्ज मुक्त कंपनी है। उसी के साथ साथ कैश एंड बैंक बैलेंस की बात करें सो लगभग 175 करोड़ का कैश एंड बैंक बैलेंस है। सो एक 30 से 40 रुपए के स्टॉक के लिए जितनी बैलेंस शीट होनी चाहिए, जिसके ऊपर इतने बड़े एलिगेशन है, फिर भी हम लोग कह सकते हैं ठीक ठाक बैलेंस शीट हम लोगों को देखने को मिल रही है। उसी के साथ साथ अगर आप लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देखोगे तो लगभग चालीस परसेंट से ज़्यादा के शेयर प्रमोटर के पास है, कोई भी गिरवी नहीं है। बट ये इशू के कारण आप लोग देख सकते हैं फॉरेन इन्वेस्टर जो कि इस कंपनी में पहले ज़्यादा इन्वेस्ट करके रखे हुए थे, तो उन्होंने अपनी हिस्सेदारी यहाँ पे क्या कर दिए, कम कर दिया। आप लोग देख सकते हैं लगभग F I S F P S तेरह परसेंट से ज़्यादा की होल्डिंग थी, जो कि अभी कम होके ग्यारह हो गई एंड then लगभग दस परसेंट के भी नीचे वो जा चुके हैं। सो ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताती है कि कंपनी का परफॉर्मेंस यहाँ पे बहुत सारे लोग ट्रैक कर रहे हैं, बट यहाँ पे बड़ा इन्वेस्टमेंट आने के लिए कंपनी को बहुत ज़्यादा मेहनत यहाँ पे करने को पड़ सकती है। सो हम लोग यही कह सकते हैं कि जो इंस्पेक्शन से रिलेटेड जो बातें थी वो यहाँ पे सब कुछ मतलब हट चुकी है। एंड इसीलिए मैंने आप लोगों को कहा था कि अगर आप उम्मीद की किरण के लिए कोई स्टॉक देख रहे हो तो वक्रांगी के ऊपर आप लोग चाहो तो फोकस कर सकते हो। अभी ये लक की बात है, जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि जब ये न्यूज़ सामने आ जाती है तब मुझे ये सारी चीज़ें बतानी पड़ती है। सो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं वक्रांगी के शेयर में हम लोग को दो दिन में ही, मात्र दो दिन में ही एक गजब की रैलीज यहाँ पे देखने को मिल रही है, जो कि तीस रुपये के भी नीचे के आसपास चलने वाला स्टॉक सीधा थर्टी नाइन फोर्टी रुपीज़ के आसपास जाते हुए देखने को मिल रहा है। सो यहाँ पे वापस मैं वही कमेंट्री का आंसर देना चाहूँगा कि यहाँ पे आप लोगों ने बड़ी पूंजी फंसानी नहीं चाहिए। अभी भी इस कंपनी से रिलेटेड आगे का पाथवे हम लोगों ने देखना चाहिए। कंपनी के रिजल्ट भी अगर आप देखोगे तो कंपनी के रिजल्ट भी ठीक ठाक आ रहे हैं, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं क्वार्टरली वाइज। सो जून के नंबर्स 920, सितंबर के नंबर्स 1000 के ऊपर, रुपीज़ इन लैक्स है। ऑब्वियसली कंपनी क्या डिविडेंड देती है? यस, कंपनी डिविडेंड देती है। 2018-19 अगर आप देखोगे तो 25 पैसे का डिविडेंड देती है, बट कंपनी ने डिविडेंड देने की परंपरा को अभी भी चालू रखा है। 2017 में तो कंपनी ने वन इस टू वन का बोनस भी दिया था एंड उसके बाद ही हम लोग को ये एलिगेशन वाली चीज़ें यहाँ पे देखने को मिली थी। सो दोस्तों इसीलिए कहता हूँ कि STOCK MARKET में कोई भी चीज़ें रिस्क फ्री नहीं होती है, हमेशा रिस्क यहाँ पे इन्वॉल्व ही रहेगा, चाहे वो कितना भी अच्छा शेयर क्यों ना हो। सो फाइनल कंक्लूजन में मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों ने यहाँ पे बड़ा अमाउंट फंसाना नहीं चाहिए। Again same story penny stock की तरह ही आप लोगों ने इसी स्टॉक को भी यहाँ पे देख लेना चाहिए। जब ये स्टॉक बहुत ही अच्छी तरीके से रिजल्ट और भी स्ट्रॉन्ग प्रेजेंट करने लग जाएगा तब हम लोग इसके बारे में नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट के लिए यहाँ पे सोच सकते हैं। सो ज़रूर वापस कहना चाहूँगा, जो ये शेयर्स यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ वो एजुकेशनल पर्पज़ के लिए दिखाता हूँ कि आप लोग ऐसे स्टॉक के बारे में सीखें, उनके ऊपर नज़र रखें। डूबते हुए स्टॉक में भी अगर आप लोग जाते हो तो वहाँ पे भी आप लोग दिमाग लगा के जाओ तो आप लोगों के साइड में कोई इतना कोई मतलब आपके फेवर में डिसीजंस यहाँ पे आ सकते हैं। सो आया आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो भी आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा, तो जरूर इसको लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।